अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम कंप्यूटर पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आप अपनी बुक देख लीजिए, कंप्यूब्रेन क्लास एट कंप्यूटर। सबसे पहले चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हर बार की तरह कंटेंट देखेंगे, यानी आपका सिलेबस देखेंगे कि सिलेबस क्या है। तो कंटेंट ओपन कर लिए, हमने पिछली बार आपको बता दिया था खैर सिलेबस, मगर इस बार ही बताते हैं कि आपका जो पी एफ एस का सिलेबस था, यानी चैप्टर नंबर वन और चैप्टर नंबर टू, ये आप ऑलरेडी कर चुके हैं और इसमें से आपके एग्ज़ाम में कुछ नहीं आएगा, तो आपको ये नहीं पढ़ना है। क्या पढ़ना है आपको? Chapter number three, four, five and six, यही आपका हाफ ईयरली का सिलेबस है जिस, जिसमें हम चैप्टर नंबर थ्री ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम करेंगे chapter number four, working with M S Access. Chapter तो इतना ख़ास नहीं है, मगर हाँ इसका अगर डेली अगर हम कंप्यूटर को यूज़, कंप्यूटर पे यूज़ करना चाह रहे हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ठीक है, <clears throat> स्टार्ट करते हैं। पेज नंबर ट्वेंटी एट ओपन कर लिए, chapter number four, page number twenty eight. और पार्ट कौन सा होगा हमारा? ये पार्ट नंबर होगा फोर। यहाँ पर आप लिख लिए चाहे पार्ट कौन सा होगा हमारा, पार्ट फोर। ये हमारा कौन सा था? पार्ट टू था। इससे पहले हमने, सॉरी ये पार्ट थ्री था, इससे पहले हमने ये पार्ट टू में करा था, ये हमारा पार्ट फर्स्ट में करा था, ये हमारा क्या है पार्ट फोर। ये हम कंप्लीट कर चुके हैं, आज हम पार्ट फोर कर देंगे। उसके बाद हमारे दो रह जाएंगे हाफ ईयरली के सिलेबस के लिए, पार्ट फाइव, पार्ट सिक्स, यानी आपके चार चैप्टर आएंगे, ए three four five and six, जिसमें से हम दो कर लेंगे आज, यानी आज पार्ट फोर भी कर लेंगे, चैप्टर नंबर फोर, तो हमारा दो हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं हम chapter, page number twenty four open करिए, just a minute, page number twenty eight, working with M S Access, मतलब एम एस एक्सेस के साथ काम करना। इस चैप्टर में हम क्या क्या पढ़ेंगे, यहाँ पर सब दिया है, सब टॉपिक आपको दिए हैं। पहले हम यहाँ पर पार्ट लिख ले रहे हैं, पार्ट हमारा कौन सा है, पार्ट नंबर फोर है हमारा, यहाँ पर लिख लिए पार्ट फोर। ठीक है, ये कौन सा पार्ट है हमारा, पार्ट नंबर फोर है। उसके बाद यहाँ आपको क्या करना है, आपको खुद यहाँ पर डेट लिखनी है। कौन सी डेट लिखेंगे आप यहाँ पर, जिस दिन ये वीडियो यूट्यूब पर अपलोड होगी उस दिन की यहाँ पर आपको डेट लिखनी है। चैप्टर नंबर हम स्टार्ट करते हैं four. In this chapter you will be able to learn about working with M S Access. मतलब इस चैप्टर में आप क्या सीखेंगे, आप इस चैप्टर में ये सीखेंगे कि आपको एम एस एक्सेस के साथ कैसे काम करना है। ठीक है, मेनली ये सारे जो एम एस एक्सेस और हमने पीछे जो पढ़े एम एस वर्ड, ये सब क्या है, एम एस एक्सेस के जितने भी एम एस सॉफ्टवेयर है ना, एम एस पावर पॉइंट जितने भी है हमारे, M S power point presentation, सब चीज़ें ये नॉर्मली अगर देखा जाए ना, मेनली ज़्यादातर हम किस में यूज़ करते हैं, ऑफिस में, जितने भी ऑफिस का वर्क है, बिजनेस में। स्टूडेंट का क्या है, स्टूडेंट तो इसलिए सीखता है कि अगर आगे जाके वो यूज़ करे तो उसे आना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, in this chapter you will able to learn about working with M S Access, understanding queries. Queries क्या होती हैं उसे आप समझेंगे, काइंड्स ऑफ क्वेरीज, क्वेरीज कितने तरह की होती हैं ये भी आप समझेंगे इस चैप्टर में। Creating a query in design view, sorting data, और डेटा सॉर्टिंग सीखेंगे और क्वेरी को डिज़ाइन व्यू में क्रिएट करना बनाना सीखेंगे। ठीक है, ये सारी चीज़ें आज हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। पहला क्या है हमारा, अंडरस्टैंडिंग क्वेरीज, क्वेरीज को समझना। ठीक है, अ क्वेरी इज़ अ, मतलब अब पहले समझते हैं क्वेरी है क्या। ठीक है, किसी के बारे में अगर आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो बिना पढ़े लिखे थोड़ी नहीं चले आएँगे, तो किसी को यूज़ करने से पहले उस चीज़ को आपको समझना चाहिए। तो यहाँ पर देखते हैं understanding queries. A query is a basic tool that Access provides to retrieve information from our database. मतलब डेटाबेस में से जो हमारे पास क्वेरी एक बेसिक टूल है, एक ज़रिया है हमारे पास कि हम वो हमें क्या प्रोवाइड करता है, तो हमें वो क्या करता है, एसेस करता है, हमें वो प्रोवाइड करता है टू रिट्रीव इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन को रिट्रीव करने के लिए, फाइंड करने के लिए इंफॉर्मेशन जो कि पहले से स्टोर हो कहाँ पर, तुम्हारे डेटाबेस में। जो इन्फॉर्मेशन तुम्हारे डेटाबेस में, जो आपने पहले से डेटाबेस बना रखा है उसमें से, उस टेबल में से अगर आप चाह रहे हैं कि हमारी इन्फॉर्मेशन ये वाली हमें मिल जाए, रिट्रीव हो जाए, तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, क्वेरी यूज़ करते हैं। ठीक है, क्वेरी से क्या है, जल्दी से हम ईजिली, हम बहुत बड़ा अगर ये समझ लीजिए लार्ज अमाउंट में बहुत सारा डेटा है, उसमें से आप सर्च करना चाह रहे हैं तो क्वेरी की मदद से आप वो सारा डेटा ऐसे सेट, ऐसे हम उसे रख सकते हैं कि ईजिली हम उसे फाइंड कर लें। फिर क्या है हमारा, it allows us to access information from single और मल्टीपल टेबल्स। इसमें क्या है, हम इंफॉर्मेशन कहाँ से कैसे कैसे एसेस कर सकते हैं, कैसे कैसे मतलब इंफॉर्मेशन, किस तरह की इंफॉर्मेशन को देख सकते हैं या उसे हम फाइंड कर सकते हैं, चाहे वो सिंगल हो चाहे मल्टीपल टेबल्स हो। To receive data we want. अब हमें कोई सा भी डेटा, चाहे सिंगल टेबल हो चाहे डबल टेबल हो, ठीक है, अगर हमें डेटा चाहिए, जो हमें डेटा चाहिए वो डेटा हम किसी भी तरीके की टेबल से उसे निकाल सकते हैं। Each query functions like a question that may be ask immediately. ये कह रहे हैं सारी क्वेरी कैसे काम करती है पता है, जैसे कि एक क्वेश्चन अचानक से पूछ लिया जाता है और save to be ask later, या वो क्वेश्चन सेव कर दिया जाए कि आपसे बाद में पूछा जाएगा। मतलब क्वेरी इस तरह से काम करती है, जैसे कि अब मैंने, आप मेरे पास आए, मैंने आपसे अचानक से एक सवाल कर लिया, अच्छा ये बताइए कि हिंदुस्तान में सबसे बड़ा स्टेट कौन सा है, तो वो मैंने अचानक से क्वेश्चन पूछ लिया, ठीक है, या कोई क्वेश्चन आपसे बाद में पूछ लिया जाए तो उसके लिए आप क्या रहेंगे, पहले से तैयार रहेंगे, प्री प्लान रहेंगे, प्री प्रिपेयर रहेंगे। तो इसी तरह से क्वेरी का क्या मकसद है, क्वेरी अगर हमें कोई उससे इंफॉर्मेशन फाइंड करनी है अचानक से, या हमें बाद के लिए कि हमें हो सकता है ये इन्फॉर्मेशन बाद में देनी पड़े, जैसे कि हमारा कोई कंपनी चल रही है उसमें इतना बजट आया और इतना हमारा खर्चा हुआ, इतना चाहिए, ये सारी चीज़ अचानक से इंसान पूछ लेता है। जो मैनेजर है, मैनेजर से पूछ लिया जाता है कि अच्छा इस साल कितना हमारा फंड आया, कितना हमने खर्च किया, ये सारी चीज़ें क्या है, तो क्वेरी से क्या है इमीडिएटली हम कोई सा भी क्वेश्चन पूछ कर उससे निकाल सकते हैं इन्फॉर्मेशन को। Although this question will generally remark unchange, remain unchange, और ये जो क्वेश्चन है हमेशा जनरली वो रिमेन अनचेंज, मतलब बदलता नहीं है, unless we decide to edit the query, जब तक हम उसके अंदर क्वेरी के अंदर कुछ चेंजेस ना कर दें, जब तक वो अपने आप कुछ चेंज नहीं आएगा। ये क्या है, रिमेन, ठीक है। यहाँ पर वर्ड ढक रहे हैं, आप अपनी बुक में देखिए और सुनते रहिए जो वर्ड नहीं दिख रहे हैं। The changing characteristics of our database signifies, जो हमारे डेटाबेस की चेंजिंग कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो क्या सिग्निफाई करता है, that the answer access provide वो generally be different each time the query is executed, कि हमारा जो आंसर है वो जो हमें एसेस करेगा, जो हमें देगा, वो प्रोवाइड करेगा इन्फॉर्मेशन, वो हमें क्या होगा, जनरली be different each time, वो हर बार अलग होगी। The query is executed, जो कि क्वेरी के जैसे आप क्वेरी के अंदर आप चेंज कर देंगे तो आंसर भी चेंज ही मिलेगा, ठीक है। कुछ इन्फॉर्मेशन जो पहले से उसके अंदर स्टोर्ड है, आप क्वेरी की मदद से देख रहे हैं, अब आपने उसके अंदर कुछ चेंजेस कर दिए तो क्या होगा, रिजल्ट भी चेंज मिलेगा। This section cover advance topics, इस सेक्शन के अंदर कह रहे हैं एडवांस टॉपिक्स कवर होते हैं, including the use of queries to sort and modify data. उसमें क्या क्या कि हम क्वेरीज को यूज़ करना, सॉर्ट करना और डेटा को मॉडिफाई करना, ये सारी चीज़ें हम इसमें पढ़ेंगे। काइंड्स ऑफ क्वेरीज, अब क्वेरीज कितने तरह की होती हैं। We may use queries to view, change and analyse data in a different ways. ये कह रहे हैं हम क्वेरी को यूज़ कर सकते हैं डेटा को व्यू करने के लिए, चेंज करने के लिए, उसमें चेंजेस लाने के लिए या उसे डेटा को एनालाइज करने के लिए अलग-अलग तरीक़ों से। In addition to to this we can use we can use them as a source of record for reports. और ये कह रहे हैं हम जो हमारी क्वेरी है, हम जो डेटा है, हमने जिस पर क्वेरी लगा रखी है, अप्लाई कर रखी है, ये हमारा जो डेटा है हम उसे कैसे यूज़ करते हैं, as a source of record for reports, किसी रिपोर्ट्स के लिए रिकॉर्ड के तौर पर रखना, फॉर्म के लिए या डेटा एसेस पेजेस के लिए, ये इस तरह के हम क्या करते हैं, इसे यूज़ कर सकते हैं। There are different type of queries, ये कह रहे हैं क्वेरीज भी अलग-अलग तरीक़ों की होती है, अलग-अलग तरीके होती है। पहली है हमारी माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस में, जैसे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस में कितनी तरह की क्वेरी हैं, पहली है हमारी select query, update query, cross tab query और अपेंड क्वेरी। ये चार तरीके की क्वेरी होती हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस के अंदर। पहली कौन सी है, सिलेक्ट क्वेरी, दूसरी अपडेट क्वेरी, तीसरी cross tab query and fourth one is append query. Select query के बारे में हम इसमें पढ़ेंगे, ठीक है, इस वाली क्वेरी के बारे में हम पढ़ेंगे कि सिलेक्ट क्वेरी कैसी होती है। सिलेक्ट क्वेरी क्या है, the most common type of query is select query. सबसे ज़्यादा कॉमन टाइप ऑफ क्वेरी जो है, कॉमन तरीके की क्वेरी है, वो कौन सी है, सिलेक्ट क्वेरी, मतलब सबसे ज़्यादा जो नॉर्मली यूज़ करते हैं लोग बाग। Which retrieve data from one or more table, इसमें क्या होता है, डेटा को एक या एक से ज़्यादा टेबल से रिट्रीव करा जाता है, मतलब फाइंड किया जाता है, ढूंढा जाता है। With the क्राइटेरिया स्पेसिफाई, उस क्राइटेरिया के साथ जो हम उस पर स्पेसिफाई करते हैं, ठीक है। And show the result in a data sheet, और उसे फिर डेटा शीट के फॉर्म में हमें रिजल्ट दिखाता है। कौन? जब हम सेलेक्ट क्वेरीज को यूज़ करते हैं डेटा रिट्रीव करने के लिए, तो वो जो डेटा हमने रिट्रीव किया है वो डेटा हमें डेटा शीट के फॉर्म में दिखेगा। Select queries may be used to group record as well as carry out calculation, indulge sum, indulging sums, count and average. ये कह रहे हैं सेलेक्ट क्वेरीज जो है हम किस लिए यूज़ कर सकते हैं, रिकॉर्ड्स को ग्रुप करने के लिए, इकट्ठा करने के लिए। जैसे मैंने पांच, पांच जगह अलग-अलग रिकॉर्ड बना रखे हैं, तो क्वेरी को सेलेक्ट क्वेरी यूज़ करके मैं पांचों को एक सा-, एक साथ शो कर सकता हूँ, एक साथ मैं उसे ग्रुप कर सकता हूँ, मतलब as well as carry out calculation, और उसके साथ साथ हम उसमें कैलकुलेशन कर सकते हैं, उसमें एडिशन, सब्ट्रैक्शन, काउंटिंग, एवरेज, ये सारी कैलकुलेशन हम कर सकते हैं। फिर आया हमारा creating a query in a design view. अब हम किस में देख रहे हैं, डेटा शीट व्यू में देख रहे हैं। अगर हम क्वेरी को चाह रहे हैं कि हमारा वो डिज़ाइन व्यू में नज़र आए, तो सिंपल है, इसमें कुछ करना नहीं है। Maximum queries describe can be created with the use of query wizard. ये कह रहे हैं जो काफ़ी क्वेरीज जो डिस्क्राइब होती हैं वो हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, कैसे क्रिएट कर सकते हैं, with the use of query wizard. Query wizard की मदद से हम उसे क्रिएट कर सकते हैं, मतलब बना सकते हैं। However design view is very useful, यहाँ पर लिखा है वेरी, ठीक है। However design view is very, ये है हमारा very, design view is very useful to create more complex queries. Design view के फ़ायदे क्या हैं कि जैसे बहुत ज़्यादा उलझी हुई क्वेरी बनाई हमने, बहुत अलग-अलग डेटा सब इधर उधर से सब मिक्स एंड कि कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कैसे समझाएंगे, तो डिज़ाइन व्यू में क्या है, ईजिली हम जो हमारी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स क्वेरीज है उसे सिंपल क्वेरी में, यूज़फुल क्वेरी में हम उसे क्रिएट कर सकते हैं। And to revise current queries, और अपनी जो करंट क्वेरीज है उसे हम रिवाइज कर सकते हैं। अब इसके स्टेप्स हैं, पहले find out the other group in the create tab. पहले क्रिएट टैब में जाके अदर का ऑप्शन होगा, वहाँ पर जाइए। Click on the button label query design, वहाँ पर मतलब पहले अदर ग्रुप में गए, वहाँ पर लिखा हुआ क्रिएट, क्रिएट पे क्लिक करेंगे। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद लिखा आएगा क्वेरी डिज़ाइन, ठीक है। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद लिखा आएगा क्वेरी डिज़ाइन। क्वेरी डिज़ाइन से क्या हो जाएगा, सेलेक्ट हो जाएगा हमारा design view. The show table window will appear, वहाँ पर एक शो टेबल विंडो खुल के आएगी। Click on the name of the table you wish to query. अब जिस खूब सारी टेबल खुल के आई, टेबल वन, टेबल टू, जिस नाम से आपने सेव कर रखा हो, या टेबल वन टू इस तरह से, तो आपको जो टेबल जिस पे चाह रहे हैं आप क्वेरी ऐड करना, मैंने एक सेलेक्ट करी, दूसरी सेलेक्ट करी, इस तरह से सेलेक्ट कर ली। Click on the button label add, जैसे ही हम उस पर सेलेक्ट करेंगे वहाँ पर ऑप्शंस लिखा आएगा, उस पर लिखा होगा ऐड, वहाँ पर ऐड पे क्लिक कर दिए वो ऐड हो जाएगी। Repeat this step until you have selected all tables. उसके बाद आपने एक सेलेक्ट कर ली टेबल, फिर वहाँ पर ऑप्शन आया ऐड, ऐड कर लिया, वहाँ पर आ गई। फिर दोबारा गए, दोबारा आपने एक सेलेक्ट की, फिर वहाँ पर ऐड का ऑप्शन आया, फिर करते रहे। जब तक आप जितनी चाह रहे हैं उतनी टेबल आप सेलेक्ट नहीं कर लेते जब तक आप ये स्टेप्स रिपीट करते रहिए। उसके बाद the tables you have selected will appear at the top of the query window, और जो आपने टेबल सेलेक्ट की हैं वहाँ पर उसका नाम लिखा आएगा और क्वेरी विंडो के टॉप पर आपको वो नज़र भी आएगी। ठीक है, जितनी आपने टेबल सेलेक्ट करी है क्वेरी लगाने के लिए, वो क्वेरी विंडो के ऊपर उसका वो टेबल, सॉरी वो टेबल जो आपने सेलेक्ट की है वो क्वेरी विंडो के टॉप पर आपको नज़र आएगी। फिर आया हमारा adding fields to your query. अब फील्ड्स क्या होते हैं ये आपको पता होना चाहिए, और उसमें फील्ड्स कैसे ऐड करते हैं तो आपको हम पहले बता चुके हैं। फील्ड्स, फील्ड्स, कॉलम, रोज़, ठीक है, ये सब हम आपको पहले बता चुके हैं। तो adding fields to your query, query में फील्ड्स को कैसे ऐड किया जाता है, सिंपल है। Double click on the name of the field you want to add to your query. सबसे पहले फील्ड के उस नाम पर डबल क्लिक करिए जिसमें आप ऐड करना चाह रहे हैं टू योर क्वेरी। मतलब double click on the name of the field you want to add to your query. उस क्वेरी पे, मतलब आप अपनी जो क्वेरी है उसमें आप जो नाम लगाना चाह रहे हैं फील्ड का, उस फील्ड का जो नाम लगाना चाह रहे हैं उस क्वेरी के अंदर, मतलब आपके पास जो टेबल है, आपने क्वेरी बना रखी है, आपको क्या करना है, double click on the name of the field, उस फील्ड के नाम पर क्लिक करिए you want to add to your query. जिस फील्ड को आप चाह रहे हैं कि वो आपकी क्वेरी में ऐड हो जाए, फील्ड तो कई होंगे, ठीक है, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, ऐसे करके बहुत सारे फील्ड के नाम आएँगे, तो आपको उस नाम को सिलेक्ट कर लेना है जो, जो फील्ड, जिस फील्ड को आप चाह रहे हैं कि वो आपकी क्वेरी पे ऐड हो जाए। दूसरा क्या है, the name of the field would come up in the next available column, और अगले ही दूसरे कॉलम में जो फील्ड का नाम है वो आ जाएँगे, आ जाएगा, ठीक है। Repeat the above step until you have added all the desired field for your query. और जब तक ये आप स्टेप्स करते रहिए, जब आपको एक दो तीन चार जितने भी आपको क्वेरी के इस मतलब जितनी भी फील्ड आपको चाहिए, डिज़ायर्ड फील्ड हैं, जब तक आप करते रहिए, जब तक आपके ना हो जाएँ। आप चाह रहे हैं ये भी कर लूँ, ये भी फील्ड कर लूँ, ये वाली फील्ड भी सिलेक्ट कर लूँ, तो जब तक आपको चाह, जब तक आप चाह रहे हैं, जितने आपको चाहिए, तब तक आप ये स्टेप रिपीट करते रहिए। Find out the result group on the design tab, और डिज़ाइन टैब पे आपको वो रिजल्ट ग्रुप दिखता रहेगा, वो रिजल्ट देखिए आपको कैसा दिख रहा है। Click on the button label run, और फिर वहाँ पर जो बटन होगा रन, उस पर आप दबा दिए। Click out, the output of your query would come up in a data sheet view. और फिर जो आप सिंपल वे में अभी देख रहे थे, सिलेक्ट कर रहे थे, उसके बाद जैसे ही रन पे क्लिक करेंगे तो वो डेटा शीट व्यू के आप व्यू के फॉर्म में आपको वो नज़र आने लगेगी वो टेबल, ठीक है। वो जो आपकी क्वेरी है, जो आउटपुट है, रिजल्ट जो बन के आया है क्वेरी का, वो हमारा डेटा शीट व्यू में नज़र आने लगेगा। उसके बाद आया डिलीट क्वेरीज। क्वेरीज को डिलीट कैसे किया जाए अब, और डिलीट क्वेरीज है क्या?
तो डिलीट क्वेरीज क्या है? Create a select query in design view to determine the record that would be deleted. सबसे पहले create a select query in design view. पहले क्या है, सिलेक्ट क्वेरी डिज़ाइन व्यू में हमने क्रिएट कर ली, यहाँ पर हमने बताया भी पीछे, यहाँ पर हमने सिलेक्ट क्वेरी डिज़ाइन की थी, यहाँ पर creating a query in a design view, ठीक है, सिलेक्ट क्वेरी। उसके बाद to determine the record that would be deleted, ये पता करने के लिए हमें कौन सा रिकॉर्ड डिलीट करना है या कौन सा रिकॉर्ड डिलीटेड है। फिर उसके बाद modified the query by adding the adequate data sources and criteria, और उसके बाद क्वेरी को मॉडिफाई करिए, क्या कैसे, उसमें एडिक्वेट डेटा सोर्सेज और क्राइटेरिया को ऐड करके, मतलब जो जो डेटा हमें उसमें चाहिए या क्राइटेरिया उसमें ऐड करना है वो सारी चीज़ें उसमें मॉडिफाई कर दिए, लगा दिए, मतलब जो भी आपको चेंजेस करने करने कर लिए उसके अंदर। In this example a company want to cut cost at the lowest payroll level and remove employee according making less than one ten hundred thousand ten thousand. ये कह रहे हैं, अब एग्जाम्पल दे रहे हैं, एक कंपनी चाह रही है कि जैसे कि to cut cost at the lowest payroll level, जो लोएस्ट पेरोल लेवल है उस कॉस्ट को कट करना चाह रही है company, and remove employee accordingly making less than thirty thousand, और उस एम्प्लॉय को रिमूव करना चाह रही है, हटाना चाह रही है जो तीस हज़ार से कम कमा के दे रहा है या ला रहा है या बना रहा है। Click on the data sheet view button to get a list of the retrieve record. सबसे पहले डेटा शीट व्यू पे क्लिक करना है आपको, रिट्रीव रिकॉर्ड जो आपको रिकॉर्ड चाहिए, जिसकी आपको जानकारी चाहिए, इन्फॉर्मेशन चाहिए, उसे देखने के लिए आपको डेटा शीट व्यू पे क्लिक करना है, उस लिस्ट को देखने के लिए, ठीक है। The select query window would come up, वहाँ पर एक विंडो खुल के आएगी, सेलेक्ट क्वेरी विंडो, ठीक है, showing field that would be change by the action query, और उसमें क्या दिखाएगा, वो फील्ड दिखाएगा जो कि हम चेंज कर सकते हैं by the action query, action query के मदद से। Verify that these record must be deleted, और ये वेरीफाई करना कि वो रिकॉर्ड जो है वो डिलीट हो जाने चाहिए। उसके बाद click on the design view, design view पे क्लिक करना है आपको, मतलब जो डिज़ाइन व्यू का बटन होगा उस पर क्लिक करना है। To return to query design view, कहाँ पर, क्वेरी डिज़ाइन व्यू में जाने के लिए डिज़ाइन व्यू पे क्लिक करिए। डेटा शीट व्यू में आ गए थे ना यहाँ पर हम, डेटा शीट व्यू में हमें किसमें देख रहे हैं अभी, क्वेरी को हम किसमें देख रहे हैं, डिज़ाइन व्यू में। यहाँ पर क्या हुआ था, हम डेटा शीट व्यू में आ गए थे ये देखने के लिए कि हमारा रिट्रीव रिकॉर्ड कौन कौन सा है, वो रिलीज देखने के लिए। उसके बाद दोबारा यहाँ पर करने के बाद क्या करना है, डिज़ाइन व्यू से डिज़ाइन व्यू पे क्लिक करने के बाद डेटा शीट व्यू से डिज़ाइन व्यू में चले जाएंगे। उसके बाद if essential, अगर ज़रूरत पड़े फर्दर मॉडिफाई द क्वेरी, अगर कुछ चेंज चाहिए आपको दोबारा क्वेरी में कुछ चेंजेस करने, मॉडिफाई करने हैं तो आप उसे कर सकते हैं। So get the suitable field get deleted, क्यों कि जो आपकी सुटेबल फील्ड्स हैं वो डिलीट हो जाएं, जो आपको चाहिए कि यही फील्ड डिलीट करनी है, मैं उसे डिलीट करना चाह रहा हूँ, तो उसे आप डिलीट कर सकते हैं। अगर आपको कुछ फर्दर आपको मॉडिफिकेशन करनी है तो कर सकते हैं वहाँ पर। Click on the run button, वहाँ पर रन बटन होगा उसे आप क्लिक करिए। Microsoft Access window would come up, एक माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस विंडो खुल के आएगी। Warning that field from the table would be deleted, मतलब लास्ट में ये दिखाएगी कि अगर आपने रन कर दिया तो ये जो आपने सेलेक्ट कर रखे हैं जिसे आप डिलीट करने जा रहे हैं वो डिलीट हो जाएगा, वो फील्ड आपके इसमें से क्वेरी में से हट जाएगी। तो अगर आपको तो हटाना ही है तभी आप कर रहे हैं, तो आप क्या करेंगे, click on the button label yes, वहाँ पर लिखा आएगा यस, मतलब एक बार ये कंफर्म कराता है कि आप सच में ये डिलीट करने जा रहे हैं, ये वाली फील्ड आप सच में डिलीट करने जा रहे हैं, हटाने जा रहे हैं, तो वहाँ पर यस का ऑप्शन आएगा, आप कर दिए यस। अगर नो करेंगे तो वो हट जाएगा, नहीं होगा डिलीट। तो यस कर देंगे तो क्या होगा, वो डिलीट हो जाएगा। फिर आया सॉर्टिंग डेटा। डेटा सॉर्टिंग में क्या है, पहला है adding criteria to a query, किसी क्वेरी को में क्राइटेरिया ऐड करना, जैसे including include comparison operators, conditional operator to access additional information. इसमें क्या आता है, कंपैरिजन ऑपरेटर्स आते हैं, मतलब हम कैसे कंपेयर करते हैं, या कंडीशनल ऑपरेटर आते हैं टू एसेस एडिशनल इंफॉर्मेशन, कि हम और ज़्यादा इंफॉर्मेशन एसेस कर पाएँ, उसके बारे उस तक पहुँच पाएँ, ठीक है। बाकी इंफॉर्मेशन तक पहुँचने के लिए सॉर्टिंग डेटा हम करते हैं। सॉर्टिंग डेटा में क्या होता है, हमारा दो तरह होता है, एक कंपैरिजन ऑपरेटर्स और एक दूसरा कंडीशनल ऑपरेटर्स। अब कंपैरिजन ऑपरेटर्स में क्या है, कंपैरिजन और comparison operators incorporating comparisons operator in an expressions permit one data value to be compared against other. मतलब इसमें क्या है, हम दो चीज़ों को, एक डेटा वैल्यू को दूसरे डेटा वैल्यू के वैल्यू से कंपेयर कर सकते हैं। जैसे अब उसके ऑपरेटर्स के कुछ साइन हैं, जैसे आपने देखा होगा मैंने लिखा Raman, Raman age is equal to Ram age, तो इसका मतलब क्या है कि रमन की एज बराबर है राम की एज से, तो मैं दोनों को कंपेयर कर रहा हूँ। अगर मैं कहूँगा five is greater than three, तो इसका मतलब क्या है, मैं इन दोनों को कंपेयर कर रहा हूँ कि पाँच दो तीन से बड़ा है। मैं इन दोनों को आपस में एक तरह से मैं कंपेयर कर रहा हूँ, दोनों को मिला रहा हूँ, एक दूसरे को मैच कर रहा हूँ कि यार ये इन दोनों में से कौन बड़ा है। अगर मैं लिख रहा हूँ two is smaller than three, तो ये भी सही है, मैं इसे बता रहा हूँ कि तीन दो से बड़ा है या दो जो है हमारा तीन से छोटा है। तो ये सारे हमारे कंपैरिजन के एक क्या है ऑपरेटर्स हैं जो हम साइन लगाते हैं। जैसे इक्वल का मतलब, इसका मतलब इक्वल, इसका लेस देन, इसका लेस देन और इक्वल टू, या तो फिर छोटा होगा या बराबर होगा। अगर मैंने ऐसे साइन लगाया है ना कि मैंने कहा कि आपको कितने पैसे मिल जाएंगे इस महीने तक, तो मैं कहूँगा लेस देन और इक्वल टू फोर थाउजेंड, मतलब या तो फिर 400 के बराबर या उससे कम, लेस देन और इक्वल टू। एक मिनट आपको अभी सही से दिखाते हैं, आप दिख रहा होगा आपको। लेस देन और इक्वल टू का मतलब है या तो फिर 400 के बराबर या उससे कम। तो मैं दोनों चीज़ें बताने के लिए, अब आप हम लोग कहते हैं यार ये बताओ तुम इस बार कितने पैसे जमा कर लोगे। जैसे हम कह रहे हैं कि हमारे दोस्त की एक बर्थडे है, आप बात हो रही है दोस्तों में, एक दोस्त कहता है यार तुम लोग बताओ, जैसे मैंने किसी एक दोस्त से पूछा यार तुम बताओ तुम इस बार संडे तक कितने रुपए जमा कर लोगे, तुम बताओ। मैंने किसी एक पर्टिकुलर फ्रेंड से पूछा अपने, तो वो कह रहा है कि यार कम से कम मैं चार सौ रुपये कर लूँगा और हो सकता है उससे कम।
ठीक है, या मैं ये कहूँगा कि चार सौ से पाँच, पाँच सौ से तो कम ही रहेंगे, या हो सकता है पाँच सौ हो जाएँ, उससे ज़्यादा नहीं हो सकते, मैं ये कहूँगा। तो मैं उसे लिखूँगा कैसे कि इक्वल टू फोर हंड्रेड, चार सौ के बराबर होंगे या उससे कम, या मैं कहूँगा पाँच सौ से तो ज़्यादा ही होंगे या उसके बराबर होंगे। तो मैं कहूँगा पाँच सौ से कम नहीं होने के, या, या तो फिर पाँच सौ होंगे या उससे ज़्यादा ही जमा कर लूँगा मैं। तो मैं कैसे शो करूँगा उसे कि ग्रेटर देन फाइव हंड्रेड या तो फिर पाँच सौ से बड़ा और इक्वल टू फाइव हंड्रेड, मतलब हम दोनों चीज़ शो करते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो यही पर है, देखिए ग्रेटर देन और इक्वल टू, जैसे यहाँ पर दिया है ग्रेटर देन two hundred fifty, two thousand five hundred और इक्वल टू, यानी पच्चीस सौ के बराबर होगा या उससे ज़्यादा होगा। उसके बाद बिटवीन, बिटवीन में क्या है, मैंने कहा एक से, मैंने कहा चार सौ से पाँच सौ के बी-, चार सौ से पाँच सौ के बीच में इकट्ठा कर लूँगा मैं, यानी फोर हंड्रेड एंड फाइव हंड्रेड, मतलब मैंने बताया कि चार सौ रुपये से पाँच सौ रुपये तक के बीच में, यानी चार सौ हो सकते हैं, चार सौ एक हो सकते हैं, चार सौ दो हो सकते हैं, साढ़े चार सौ हो सकते हैं, चार सौ सतहत्तर, चार सौ सत्तर, मतलब पाँच सौ तक, लास्ट पाँच सौ तक, उससे ज़्यादा नहीं। तो ये हमारा सब ऑपरेटर्स हैं। Is null, is null का मतलब क्या है, खाली, ठीक है। Is null का मतलब होता है खाली, कोई वैल्यू ना हो जिसमें कुछ भी ना हो, तो उसे के, वो ऑपरेटर कौन सा ऑपरेटर बताता है कि इसके अंदर कुछ नहीं है, तो वो उसे हम कहते हैं इज़ नल. आगे जाके आप इसके बारे में पढ़ेंगे नल वेक्टर, आगे मैथ में बहुत, अगर आपने इलेवन ट्वेल्थ में मैथ ली तब। फिर आए हम कंडीशनल ऑपरेटर। अब कंडीशनल ऑपरेटर में क्या है, जैसे अभी हमने क्या बताया था, अभी यहाँ पर क्या था, कंपैरिजन ऑपरेटर्स था यहाँ पर, ये क्या था हमारा कंपैरिजन ऑपरेटर्स। अब हम क्या पढ़ने आ रहे हैं, दूसरे तरह का ऑपरेटर्स, ये सॉर्टिंग डेटा के अंदर चल रहा है सब। इसमें क्या है कंडीशनल ऑपरेटर, इसमें क्या है conditional operator also said to be as logic operator, इसे हम लॉजिक ऑपरेटर के नाम से भी जानते हैं या कह सकते हैं। Add the ability to evaluate the truth of an expressions by increasing power and flexibility. इसे हम किस लिए लगाते हैं कि to evaluate the truth of an expression, जो आपने एक्सप्रेशन दे रखी है उसे उसकी एबिलिटी, ये add the ability to evaluate, ये एबिलिटी को बढ़ाता है टू एवोलेट, दिखाने के लिए, शो करने के लिए कि सच क्या है, by increasing power and flexibility, flexibility और पावर को इंक्रीज करके। Sort query result, sort query का रिजल्ट क्या होता है, अब यहाँ पर जैसे यहाँ पर ऑपरेटर एंड और नॉट, तो क्या है true if both condition are true, description सही है, true if both condition are true, true if either condition is true, या तो फिर कोई एक, तो जहाँ पर चॉइस की बात आ गई तो हम क्या यूज़ करते हैं, और true if the single instance is not true. तो यहाँ पर हमारा क्या हुआ, ये ऑपरेटर हमारा यहाँ पर नॉट हुआ, यहाँ पर क्या है not between two and five, मतलब दो और पाँच के बीच में नहीं। मैंने कहा लेस देन फाइव और ग्रेटर देन पाँच फाइव हंड्रेड, मैंने कहा सॉरी ग्रेटर देन फाइव हंड्रेड और लेस देन फाइव, मैंने कहा पाँच, पाँच से बड़ा पाँच सौ से छोटा, तो मैंने और बताया यहाँ पर इनके बीच में चॉइस दी, ठीक है। मैंने कहा कि पाँच, पाँच से छोटा एंड सौ से बड़ा या सौ से छोटा। तो मैंने एंड कहा, या तो फिर सौ से छोटा ले लो या सौ से बड़ा ले लो, या अगर आपका मन कर रहा है तो उसके साथ पाँच से पाँच से छोटा ले लो, या पाँच, ठीक है। तो ये इस तरह से ये जो ऑपरेटर्स होते हैं ये कहते हैं कंडीशनल ऑपरेशन ऑपरेशंस ऑपरेटर्स, ये कंडीशन बताते हैं एंड और नॉट ये सब, ठीक है। ये डिस्क्रिप्शंस दिया है यहाँ पर। फिर है sort query result. Sort query का रिजल्ट कैसा होता है? Access permits you to sort data retrieve by a query. कह रहे हैं जो एसेस होता है वो क्या परमिट करता है, आपको वहाँ पर पहुँचाता है टू सॉर्ट डेटा, कि आपको डेटा सॉर्ट करा पा, कर पाएँ आप लोग, जो मतलब जो आप डेटा सॉर्ट करना चाह रहे हैं उसे माइक्रोसॉफ्ट एसेस जो है, एसेस क्या है, ये एसेस क्या क्या आ रहा है बार बार, ये एसेस क्या है, A double C E double S क्या है, ये एसेस, ये एम एस एक्सेस की बात कर रहे हैं। क्या है, एम एस एक्सेस 2007। तो ये सिंपल एम एस एक्सेस हटा के एसेस बोल रहे हैं। तो एसेस आपको क्या प्रोवाइड करता है, क्या आपको परमिट करता है कि आप डेटा सॉर्ट आउट कर सकते हैं। कैसे? रिट्रीव बाय अ क्वेरी, जो कि क्वेरी के ज़रिए आपने रिट्रीव किया है, हासिल किया है उस इंफॉर्मेशन को जो आप फाइंड करना चाह रहे हैं, जो आपने फाइंड की है उसे आप सॉर्ट कर सकते हैं। किसके ज़रिए? माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस के ज़रिए, ठीक है। So that the data would be shown in a logical order, जिसकी वजह से क्या होगा, आपका जो डेटा है वो लॉजिकल फॉर्म में नज़र आएगा। आप कोई सा भी कैसा भी डेटा बना के आ गए, भाई आप मल्टीनेशनल कंपनी है आपकी, आप उल्टा सीधा डेटा बनाएंगे दूसरी कंपनी क्या कहेगी, उससे बेइज्जती होगी। तो लॉजिकल होनी चाहिए, इलॉजिकल नहीं होना चाहिए। पहला क्या है, open up an existing query in design view. Design view में जाके जो आपकी पहले से क्वेरी बनी हुई है, एग्जिस्टिंग मतलब जो पहले से मौजूद हो, उसे आप खोलिए, ओपन करिए। ओपन करने के बाद find out the field you want to use to sort your data. सबसे पहले उस फील्ड को देखिए, जैसे यहाँ पर सैलरी वाला फील्ड इन्होंने क्या किया है, सेलेक्ट किया है। फील्ड वहाँ पर salary, first name, last name, address, email ID, phone number, कुछ भी हो सकता है आपके हिसाब से। अगर आप स्कूल में हैं तो वहाँ पर बच्चों के लिए अगर हम बना रहे हैं ऐसा क्वेरी अगर ऐड कर रहे हैं तो उसमें क्या होगा, फील्ड में जैसे roll number, parents number, home address, ठीक है, और student name, first name, last name, father name, mother name, ठीक है, या स्कूल का रिजल्ट बना रहे हैं तो जैसे, या एनुअल परफॉर्मेंस, ये सारी चीज़ें हम ऐड करेंगे। अब यहाँ पर हमारी सैलरी की बात चल रही है कि ऑफिस वर्क में हम जैसे यूज़ कर रहे हैं तो हमने कौन सी फील्ड यूज़ करी, सैलरी। हम यहाँ पर शॉर्ट का ऑप्शन है, देखिए टेबल क्या है, टेबल क्या है हमारी, किस टेबल, टेबल का नाम क्या है, एम्प्लॉय इंफॉर्मेशन। एम्प्लॉय इंफॉर्मेशन में हमने फील्ड सेलेक्ट किया सैलरी वाला। एम्प्लॉय इंफॉर्मेशन में हमने एम्प्लॉय की इन्फॉर्मेशन दे रखी होगी, एम्प्लॉय का फ़ोन नंबर, एम्प्लॉय का फर्स्ट नेम, एम्प्लॉय का लास्ट नेम, एम्प्लॉय कहाँ से रिलेट करता है, इंडिया से है, अमेरिका से है, इंडिया के अंदर है तो कहाँ से है, अलीगढ़ से है, नोएडा से है, कर्नाटका से है, केरला से है, या उसका होम एड्रेस क्या है, ये सारी चीज़ें ज़रूरी होती हैं।
ठीक है, क्योंकि ये सारी चीज़ें बाद में ज़रूरत पड़ती है। अगर कोई आदमी फ्रॉड है, ठीक है, वो आपका कंपनी को नुकसान पहुंचा के चला गया तो आप कैसे ढूंढेंगे उसे, तो रिकॉर्ड तो रखना पड़ता है। अब इन्होंने सिलेक्ट किया सैलरी वाला, यहाँ पर सॉर्ट का ऑप्शन है, देखिए सैलरी। फिर यहाँ पर ऑप्शन आएगा असेंडिंग, डिसेंडिंग या नॉट सॉर्टेड। तो आप चाह रहे हैं डिसेंडिंग ऑर्डर में आए सैलरी या असेंडिंग ऑर्डर में आए, तो इन्होंने यहाँ पर सिलेक्ट किया है click on the down facing arrow next to the sort cell. यहाँ पर आपका सॉर्ट सेल के यहाँ पर एक एरो बनाएगा, इसे जैसे क्लिक करेंगे तीनों लिस्ट खुल के आ जाएगी। मतलब ये, ये वाली छोटी वाली लिस्ट खुल के आएगी इसे क्लिक करने के बाद, पहले से नहीं होगी। सॉर्ट में जाके यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये तीनों खुल के आएगा। फिर on the list that comes up select the sort order. अब जो लिस्ट खुल के आई है वहाँ पर आप सॉर्ट ऑर्डर पे क्लिक कर लिए, ठीक है, जो आपको चाहिए। Select the sort order you want to apply to your query, जो आप अपनी क्वेरी पे ऑर्डर लगाना चाह रहे हैं उसे सिलेक्ट कर लिए। In this example we can sort the salary field in descending order. ये कह रहे हैं इस एग्जाम्पल में हमने सैलरी फील्ड को हमने डिसेंडिंग ऑर्डर में सिलेक्ट किया है। And ascending order, sort order would sort data from smallest to the largest value in the sort field. क्या है, अगर हम असेंडिंग ऑर्डर सेलेक्ट करेंगे उसमें क्या होगा, इसमें डेटा जो आपको सॉर्ट होके आएगा, जो डेटा आपको नज़र आएगा बाद में जब आप देखेंगे उसे डिज़ाइन व्यू में, तो क्या होगा उसमें डेटा फ्रॉम स्मॉलेस्ट, छोटे मतलब सबसे कम जो सैलरी होगी, ठीक है, एम्प्लॉई की जो इन्फोलाई में सबसे कम सैलरी होगी वहाँ से सबसे लार्ज तक जाएंगे हम, स्मॉलेस्ट से बड़ी की तरफ, लार्जेस्ट की तरफ, ठीक है, स्मॉलेस्ट वैल्यू से लार्जेस्ट वैल्यू की तरफ जाएंगे जो आपकी शॉर्ट, शॉर्ट फील्ड में दिखेगी। और फिर a descending sort order would sort data from largest to small smallest value in the sort field. Sort field के अंदर जो लार्जेस्ट से स्मॉलेस्ट वैल्यू की तरफ है, डिसेंडिंग ऑर्डर में अगर हम सेलेक्ट करेंगे तो डेटा इसी तरह से सॉर्ट होके आएगा। फिर है click on the save button, यहाँ पर सेव का ही बटन होता है, उस पर सेलेक्ट कर दिए सेव। जैसे आपने डिसेंडिंग सेलेक्ट कर लिया उसके बाद सेव का ऑप्शन आएगा, उसे क्लिक करिए। Click on the view button, फिर अगेन दोबारा व्यू बटन पे क्लिक करिए to switch from design view to data sheet view. किस लिए कि हम डिज़ाइन व्यू में जो हम इतनी देर से चल रहे हैं, डिज़ाइन व्यू से हटकर हम डेटा शीट व्यू में स्विच हो जाएं, मतलब डेटा शीट व्यू में आ जाएं। Mode and see the output your of your query, और अपनी क्वेरी का आउटपुट हम उसके बाद देख सकेंगे। फिर हमारी यहाँ पर क्या है, एक्सरसाइज है। तो इसमें पहला क्या है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। ये हमें किस में करना है, हर बार की तरह हमें बुक में ही करना है। फिर उसके बाद हमें करना है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, तो ये हमें हर बार की तरह कॉपी में करना है। यहाँ लिख लिए इन कॉपी। फिर हमारा फिल इन द ब्लैंक्स है, ये भी हमें किस में करना है, बुक में करना है। फिर नेक्स्ट है हमारा ट्रू फॉल्स, ये भी हमें बुक में ही करना है। तो वन बाई वन हम एक एक करके करेंगे। पहला है हमारा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में देख लेते हैं। पहला क्या है हमारा, the selected table dash at the top of the query window. हमने बताया था जो सिलेक्टेड टेबल होती है वो अपेयर्स होती है टेबल टॉप, अपेयर होती है विंडो के टॉप पर, ठीक है, कहाँ पर, अपेयर होती है at the top of the query window. Query window के टॉप पर वो नज़र आती है। अपेयर होना मतलब नज़र आना, जाहिर होना, ठीक है। तो यहाँ पर किसका होगा, क्या होगा, ऑप्शन सी होगा करेक्ट, इस पर टिक कर लिए। फिर बी है हमारा the field name comes up in the dash available column. जो हमारा फील्ड नेम होगा वो कहाँ पर नजर आएगा, in the next available column, अगले ही जो मौजूद कॉलम होगा वहाँ पर फील्ड का। जैसे मैंने कहा यहाँ पर, यहाँ पर मैंने कहा, अ, जैसे हमारा फील्ड है, फील्ड हमारे यहाँ पर फील्ड नेम लिखा है, उसके अगले ही कॉलम में हम जो फील्ड नेम हमने सेलेक्ट किया होगा वो आएगा। तो यहाँ पर क्या होगा, नेक्स्ट अवेलेबल कॉलम बी पर। फिर उसके बाद सी है adding fields to query find out the result group on the dash tab. जो हम फील्ड को एडिंग फील्ड टू क्वेरी, उसे क्वेरी में हम ऐड करते हैं, उससे क्या होता है, finds the out the result group on the design tab. वो कौन सा रिजल्ट दिखाता है हमें जो कि ग्रुप रहता है डिज़ाइन टैब में। उसके बाद डी क्या है, data sheet view button gives a list of dash recorded. जो हमारा डेटा शीट व्यू बटन होता है वो हमें लिस्ट किसकी देता है, रिट्रीव रिकॉर्ड्स की। जो हम रिकॉर्ड ढूंढना चाह रहे हैं, जिस रिकॉर्ड को हम, जिस रिकॉर्ड की इंफॉर्मेशन फाइंड करना चाह रहे हैं, उसका क्या देता है, उसकी लिस्ट बना के देता है जब हम किस पे क्लिक करेंगे, डेटा शीट व्यू पे। फिर नेक्स्ट हमारा फिल, आ, ये है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, तो इसे हम कॉपी में करेंगे, तो इसके लिए तो हमें कॉपी ओपन करनी पड़ेगी। फिर नेक्स्ट है हमारा फिल इन द ब्लैंक्स। तो फिल इन द ब्लैंक्स में पहला क्या है, every query functions like a dash. जो हमारे सारे क्वेरी के फंक्शन हैं वो किसकी तरह होते हैं, तो ये देखिए पीछे हमने ये पूरी एक लाइन है एक तरह से देखा जाए तो, तो इसका आंसर दिखाते हैं फिल इन द ब्लैंक्स का ए वाला, every question like, every query functions like a. तो यहाँ पर क्या है, every query functions like a question that may be, यहाँ पर है ना, every query functions like a questions, every query functions like a questions that may be asked immediately और save to be asked later. तो ये पूरा नहीं लिखेंगे, डा-, बस आप लिख दिए लाइक अ क्वेश्चंस, ठीक है। क्या लिखना है सिंपल, यहाँ पर लाइक अ क्वेश्चंस, यहाँ पर लिख लिए लाइक अ क्वेश्चंस, वरना तो पूरा सेंटेंस हो जाएगा। तो खाली क्वेश्चंस लिख लिए यहाँ पर, T I O N S, like a questions, यहाँ पर है ना T I O N, S हटा दिए, खाली एन तक ही रहने दिए, तो इसे हटा दिए, एस मत लिखिएगा, ठीक है। फिर लिखिए दूसरा है हमारा B, a query permits to receive dash from single और multiple table to receive desired data. अब ये भी हमारा पीछे क्वेरी हमें क्या परमिट करता है, उससे हमें क्या फ़ायदा होता है, मतलब कैसी हम इंफॉर्मेशन उससे ले पाते हैं, to receive I think information from single और multiple table to receive desired data. तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, to receive information from single और multiple table to receive desired data. क्या है, हमें क्या रिसीव करता है वो, इंफॉर्मेशन रिसीव करता है किससे, सिंगल या मल्टीपल टेबल से, कि हम जो डिज़ायर्ड डेटा है उसे रिसीव कर पाएँ। तो यहाँ पर लिख लिए इंफॉर्मेशन, क्या रिसीव करता है, इंफॉर्मेशन।
I N F O R M A T I O N, information. फिर है next, select queries can be use to table to dash record. जो हमारी सिलेक्ट क्वेरीज है उसे हम किस लिए यूज़ कर सकते हैं, रिकॉर्ड को क्या करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, तो हम क्या करते हैं उसमें टू ग्रिप ग्रुप रिकॉर्ड्स। अब यहाँ पर हमारे select queries can be use to table, use to table to group records. यहाँ पर पीछे दिखाते हैं आपको, ये है हमारा, यहाँ पर है हमारा use to group records as well as carry calculation. तो हम खाली यही लिखेंगे यूज टू ग्रुप्स रिकॉर्ड्स, ठीक है, ज़्यादा बड़ा नहीं लिखना है। क्या लिखेंगे, use to group records, G R O U P S P group record. फिर हमारा design view is very useful to create more dash queries. अब जो हमारा डिज़ाइन व्यू है वो क्या है, उससे क्या फ़ायदा है, इतना इस्तेमाल दे क्यों है, किस तरीके की क्वेरीज बनाता है वो। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, design view is very useful to create more creative queries, ठीक है, to create more creative queries. इससे क्या होगा, ज़्यादा जो कॉम्प्लेक्स क्वेरीज होगी ना, इससे ईजिली हमारी समझ में आ जाएगी और हमारी ईजिली यहाँ पर क्वेरी, उस क्वेरी को हम देख सकेंगे। तो यहाँ पर हमारा फिल इन द ब्लैंक्स कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट है हमारा ट्रू फॉल्स, और ये जो एक्टिविटी है ये तो हमें करनी नहीं है, इसे आप कट कर दिए। ये कह रहे हैं ट्रू फॉल्स में पहला Access provides to retrieve information from our database, ठीक है। Microsoft Access has monotonous queries, ये कह रहे हैं मतलब मोनोटोनस सिंगल, तो ये तो फॉल्स है। फिर नेक्स्ट है conditional operators are also called logic operators. Conditional operators को हम लॉजिक ऑपरेटर्स कहते हैं, ये भी ट्रू है हमारा। पहला ट्रू, दूसरा हमारा फॉल्स, तीसरा हमारा ट्रू। फिर डी क्या है हमारा, Access does not allow to sort data retrieve by a query. तो ये कह रहे हैं एसेस जो है मैं अलाउ नहीं करता कि डाटा को हम सॉर्ट कर लें। तो अभी हमने पढ़ा है to how to sort data, sort query result, तो ये हमारा क्या हो गया false. A and D signifies true if both condition are true. ये कह रहे हैं जो एंड होता है वो क्या सिग्निफाई करता है कि true if both condition are true, कि अगर दोनों कंडीशन ट्रू है तभी वो क्या सिग्निफाई करेगा कि दोनों ट्रू है। एंड का मतलब ये भी और ये भी। अभी हमने बताया था ना कंडीशनल ऑपरेटर, तो कंडीशनल ऑपरेटर में जो हमारा एंड होता है इसका मतलब होता है कि दोनों को साथ लेकर चलना। और में क्या है, चॉइस आ जाएगी, या तो फिर ये या तो फिर ये, ठीक है। मैंने कहा सिलेक्ट दिस एंड दिस, मतलब इसे भी सिलेक्ट करो और इसे भी, और मैंने कहा सिलेक्ट दिस और दिस, मतलब इसे सिलेक्ट करो या इसे, तो एंड में क्या है दोनों को लेके चलेगा, तो ये क्या हो गया ट्रू। हमारा क्या है ये आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, ये हमें करना है कॉपी में, तो इसके लिए कॉपी ओपन कर लिए।
तो कॉपी ओपन कर लिए इसके लिए, ठीक है। कॉपी दिखाते हैं आपको, आंसर दिखाते हैं इसका, कॉपी में हमने कर रखा है। Chapter number 4 working with M S Access, यही है ना हमारे चैप्टर का नाम, देखिए chapter number 4 working with M S Access, part number कौन सा हमारा 4 है। उसके बाद डेट तो आपको खुद ही लिखनी है अपने आप, ये देख के कि किस दिन वीडियो यूट्यूब पर अपलोड हो रही है उस दिन की। तो यहाँ पर हम टॉप पर क्या लिखेंगे, पहले पार्ट नंबर लिख लिए और यहाँ पर चैप्टर नंबर 4 लिख लिए, यहाँ पर working with M S Access chapter का नाम, उसके बाद 2 लिख के यहाँ पर एक्सरसाइज 2 है हमारी, तो 2 लिख के आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। हमारी एक्सरसाइज क्या है हमारी, exercise 2 answer the following questions. Question number first क्या है हमारा, A, why what do you mean by delete query. Delete query से आपको क्या समझ में आता है, तो हमने डिलीट क्वेरी के बारे में पढ़ा था। तो क्वेश्चन नंबर ए के लिए मैंने जगह छोड़ दी है, आप मत छोड़िएगा, आप अपना क्वेश्चन पूरा उतारिएगा। उसके बाद आंसर नंबर ए लिखिएगा, यहाँ पर हमने बी लिख रखा है, इसे हटा दिए, इसे ए कर दिए, it is A, answer number A. ये क्या है, a delete query is an action query that deletes a set of record according to the criteria you specify. Delete query एक सेट ऑफ क्वेरी है, एक्शन है क्वेरी की, एक एक्शन क्वेरी है, मतलब ऐसी क्वेरी जिससे एक एक्शन होता है। क्या होता है, that deletes a set of record, जिससे कुछ सेट ऑफ रिकॉर्ड डिलीट होता है according to the criteria you specify, उस क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग जो आपने स्पेसिफाई कर रखा हो, मतलब जिस क्राइटेरिया को जो आपने, आप जो डिलीट करना चाह रहे हैं, जो आपने, अ, फील्ड को सिलेक्ट कर रखा है, उसके मुताबिक डिलीट क्वेरी क्या करता है, उस डेटा को डिलीट कर देता है, ठीक है, उस रिकॉर्ड को डिलीट कर देता है। फिर क्वेश्चन नंबर बी है हमारा, क्वेश्चन नंबर बी क्या है, what do you mean by adding criteria to a query. आपको इससे क्या मतलब समझ में आता है कि क्राइटेरिया ऐड करना किसी क्वेरी में, what do you mean by adding criteria to a query. तो इसका आंसर हमने कॉपी में लिख रखा है, देखिए क्वेश्चन नंबर बी यहाँ पर आप उतारने के बाद आंसर नंबर बी लिखिएगा। Adding criteria to a query include comparison operators and conditional operator to access additional information. Adding criteria में क्या है, एक query, adding criteria to a query, query में क्राइटेरिया ऐड करने का मतलब क्या है, उसमें क्या इंक्लूड करता है, कंपैरिजन ऑपरेटर आता है, एक कंडीशनल ऑपरेटर आता है। उसकी मदद से हम क्या कर सकते हैं, to access additional information, additional information access करने के लिए, ठीक है। अगर हमें एडिशनल इन्फॉर्मेशन और चाहिए तो उसके लिए हम क्या करते हैं, कंपैरिजन ऑपरेटर और कंडीशनल ऑपरेटर लगाते हैं उसके अंदर, क्वेरी के अंदर ऐड करते हैं ये, जिससे हमारी और इंफॉर्मेशन, एडिशनल इंफॉर्मेशन भी हमारी मिल सकती है, जिससे मिल जाए, इसलिए। क्वेश्चन नंबर सी क्या है हमारा, क्वेश्चन नंबर सी है यहाँ पर what is sort query result. Sort query result का मतलब सॉर्ट क्वेरी करने पर रिजल्ट क्या आता है, सिंपली ये पूछना चाह रहे हैं। यहाँ पर जो आपकी बुक में है ये तो पूरा इन्होंने स्टेप्स लिखाया है कि सॉर्ट क्वेरी कैसे कैसे होगा, फिर लास्ट में रिजल्ट क्या आएगा, तो ये बहुत बड़ा हो जाएगा आंसर। तो हम डायरेक्ट आंसर अपनी तरफ से लिखा है हमने यहाँ पर।
क्वेश्चन नंबर सी आप पहले यहाँ पर उतार लीजिएगा, what is sort query result. उसके बाद आंसर नंबर सी लिखिए यहाँ पर, sort, uh, sorting query results is rearranging the rows return from a query result set either in ascending और डिसेंडिंग ऑर्डर। हमने आपको बताया था सॉर्टिंग क्वेरी में क्या होता है, उसका रिजल्ट क्या आता है, उसका मतलब रिजल्ट क्या निकल के आता है। सॉर्टिंग क्वेरी के बाद रिजल्ट ये आता है कि सारा जो डेटा जो रोज़ में और जो अरेंज है वो क्या हो जाता है, वो जो क्वेरी रिजल्ट से आपके पास पहले से मौजूद है, जो आपकी क्वेरी बनी हुई है, जैसे मान लिए तो आप हम चाह रहे हैं कि जो हमारी रोज़ है, जो कॉलम है, जैसे भी हम उसे अरेंज करना चाह रहे हैं, हम चाह रहे हैं उसे डिसेंडिंग ऑर्डर में आए या असेंडिंग ऑर्डर में आए, तो इससे क्या कर सकते हैं हम सॉर्टिंग क्वेरी की मदद से हम कर सकते हैं। जैसे मैंने अब एक क्लास के बच्चों की जो है एज लिखी, तो उसमें एज में मैं चाह रहा हूँ कि असेंडिंग ऑर्डर के साथ आए, छोटे से बड़े, सबसे छोटा पहले आए, उससे बड़ी एज आए, फिर उससे बड़ी एज आए, इस तरह से। तो मैं उसमें क्या करूँगा, सॉर्टिंग क्वेरी करूँगा, क्वेरी सॉर्ट करूँगा, उसमें फिर मैं एज सेलेक्ट करूँगा, फील्ड कौन सा सेलेक्ट करूँगा, एज वाला, क्योंकि उसमें चेंज करना है मुझे, ठीक है, या, या ईयर ऑफ बर्थ, ऐसे करके जैसे भी मैं करूँगा उसे सेलेक्ट करूँगा जिस नाम से मैंने फील्ड का नाम दे रखा होगा। सेलेक्ट करने के बाद वहाँ पर अगर मुझे असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है तो असेंडिंग सेलेक्ट करूँगा, या अगर डिसेंडिंग ऑर्डर में मैं चाह रहा हूँ कि मेरी डेटा शीट डिसेंडिंग ऑर्डर में दिखे, वो मुझे जो इन्फॉर्मेशन है वो डिसेंडिंग ऑर्डर में नज़र आए, तो मैं डिसेंडिंग ऑर्डर सेलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। दे, दे the key, they keyboard, the keyword, keyword D E S C, D E S C वहाँ पर लिखा हुआ आता है एस क्यू एल के अंदर, एस क्यू एल के अंदर, ठीक है। सो, एस क्यू एल के अंदर हमारा डी ई एस सी जो लिखा होता है, इसका मतलब होता है डिसेंडिंग, ये शॉर्ट फॉर्म दी होती है। Is use to sort the query result set in descending order. वही कह रहे हैं, ये जो हमारा कीवर्ड होता है इसे हम यूज़ करते हैं अपना जो रिजल्ट है क्वेरी रिजल्ट को डिसेंडिंग ऑर्डर में सेट करने के लिए। और the S C keyword is use to sort the query result set in an ascending order. और अगर, अगर हम ए एस सी वाला कीवर्ड यूज़ कर रहे हैं, इसका मतलब हम क्वेरी को किस तरह से सेट करने जा रहे हैं, असेंडिंग ऑर्डर में। ये ए एस सी मतलब असेंडिंग ऑर्डर, ठीक है। और ये देख हटा के यहाँ पर द कर दिए, ठीक है, द। क्वेश्चन नंबर डी क्या है हमारा, क्वेश्चन नंबर ए देखिए, question number B, then question number C. अब question number D, question number D क्या है हमारा, बुक में देखिए, compare select queries and delete queries. Select query और डिलीट क्वेरी को हमें सिंपली कंपेयर करना है, मतलब दोनों के बारे में बताना है, एक दूसरे के बारे में बात बताएंगे तो वो दोनों वैसे ही आपस में अलग-अलग बातें हैं इन दोनों की। सिलेक्ट क्वेरी डिफरेंट है, डिलीट क्वेरी डिफरेंट है, तो कंपैरिजन अपने आप हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर डी के बाद, क्वेश्चन नंबर डी के बाद उतारने के बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर डी आंसर लिखिएगा। आंसर डी पहले सिलेक्ट क्वेरी उसके बारे में आप लिखेंगे। The most common type of query is select queries which retrieve data from one or more table and show the result in a data sheet. ये हम आपको सारा समझा चुके हैं कि सबसे कॉमन टाइप की क्वेरी जो है वो कौन सी? सिलेक्ट क्वेरी, जिससे हम डेटा रिट्रीव कर सकते हैं एक या एक से ज़्यादा टेबल से। ठीक है, एक से एक से ज़्यादा टेबल से किसकी फॉर्म में? डेटा शीट की फॉर्म में। Select queries may be use to group record as well as carry out calculation. और सेलेक्ट क्वेरी किस लिए यूज़ होती है? रिकॉर्ड को ग्रुप्स करने के लिए और मतलब इकट्ठा करने के लिए और कैलकुलेशन करने के लिए। किस तरह के कैलकुलेशन उसमें आते हैं? सम, काउंट एंड एवरेजेस, यानी जैसे जोड़ना, घटाना ये सब, और एवरेज निकालना ये सब। फिर आया हमारा डिलीट क्वेरी, क्योंकि हमें दोनों के बारे में लिखना है, यहाँ है ना select query and delete query, तो डिलीट क्वेरी के बारे में लिखेंगे अब। Delete query, a delete query is an action query that deletes a set of records according to a criteria you specify. Delete query एक सेट एक्शन क्वेरी है that delete a set of record. वो किस तरह का सेट ऑफ रिकॉर्ड डिलीट करती है? हमारे क्राइटेरिया के हिसाब से जो हमने स्पेसिफाई कर रखा है कि हमें ये डिलीट करना है, तो बाद में वो डिलीट क्वेरी उसे ही डिलीट करती है। ठीक है, मतलब हम जो सिलेक्ट करेंगे वही तो डिलीट होगा, अपने आप कैसे कोई अपने आप कैसे कंप्यूटर काम कर सकता है कि अपनी मर्जी से काम कर देगा। फिर क्वेश्चन नंबर ई है differentiate between comparison operator and conditional operator. तो कंपैरिजन ऑपरेटर और कंडीशनल ऑपरेटर के बीच में हमें डिफरेंस बताना है कि इन दोनों के बीच में डिफरेंट क्या है। ठीक है, तो आंसर नंबर ई मतलब क्वेश्चन नंबर ई यहाँ पर उतार लीजिएगा आप, differentiate between comparison operator and यहाँ पर क्या है हमारा comparison operator and conditional operator. तो यहाँ पर क्वेश्चन लिखिएगा differentiate between comparison operator and conditional operator. अगर एक लाइन मारा तो एक लाइन में, दो लाइन मारा है तो दो लाइन में। पहले आप क्वेश्चन उतार लीजिएगा उसके बाद आंसर लिखिएगा। अगर आप लाइन छोड़ेंगे हो सकता है एक लाइन में आंसर ना आए, क्वेश्चन ना आए, तो हो सकता दूसरी लाइन लगे तो आएगा नहीं आपका, तो लाइन मत छोड़िएगा, आप डायरेक्ट क्वेश्चन उतार के फिर आंसर करिएगा। आंसर नंबर ई क्या है इसका? पहले कंपैरिजन ऑपरेटर्स के बारे में बताएँगे हम। ठीक है, तो कंपैरिजन ऑपरेटर्स के बारे में देखिए यहाँ पर लिखा है comparison operators. Incorporating comparison operators in an expressions permit one data value to be compared against another. इसमें क्या करते हैं हम, कंपैरिजन ऑपरेटर से क्या फ़ायदा है, इसे लगाने से एक डेटा को दूसरे डेटा से हम कंपेयर कर सकते हैं। कंपैरिजन ऑपरेटर से क्या होता है फ़ायदा कि हम इसकी मदद से एक डेटा को दूसरे डेटा से कंपेयर कर सकते हैं। जैसे ग्रेटर देन, मैंने कहा कि आप हैं, आपसे बड़े आपके कोई भाई हैं, तो मैं कहूँगा your big brother is greater than you. ठीक है, इस तरह से हम कंपेयर कर रहे हैं कि आपके बड़े भाई आपसे बड़े हैं या आपके भाई आपसे बड़े हैं, सिंपल अगर ऐसे कहें। और कंडीशनल ऑपरेटर में क्या है, कंडीशनल ऑपरेटर्स में क्या है, conditional operators also said to be as logic operator. इसे हम लॉजिक ऑपरेटर के नाम से भी जानते हैं कंडीशनल ऑपरेटर को। Add the ability to evaluate the truth of an expressions by increasing power flexibility. और ये क्या करता है, एबिलिटी ऐड कर देता है, जिससे हम क्या कर सकते हैं, to evaluate the truth of an expression by increasing the power flexibility. ये मैं कल आपको सब समझा चुका हूँ। Question number F, How will you sort data, आप डेटा को कैसे सॉर्ट करेंगे? तो क्वेश्चन नंबर एफ के मैंने बुक वाले तो स्टेप नहीं लिखे हैं, मगर सेम ही है, स्टेप सेम है मगर थोड़ा छोटा है। क्वेश्चन नंबर एफ यहाँ लिख लीजिएगा, how will you sort data, उसके बाद आंसर नंबर एफ लिखिए। टू सॉर्ट रिकॉर्ड्स, यहाँ है ना, how will you sort data, आप डेटा को कैसे क्या करेंगे, कैसे रिकॉर्ड्स जो आपके पास रिकॉर्ड है उसे कैसे सॉर्ट आउट करेंगे, how will you sort data. यहाँ पर लिखिए to sort records, select a field you want to sort by, select a field you want to sort by, ये बाई है हमारा। उसके बाद कुछ फर्स्ट स्टेप होगा select a field you want to sort sort by. उसके बाद second, click the home tab on the ribbon and locate the sort and filter group. ठीक है, पहले स्टार्ट कैसे करेंगे, टू सॉर्ट रिकॉर्ड्स, ऐसे पॉइंट लगा के दो। उसके बाद स्टेप फर्स्ट है हमारा select a field you want to sort by, उस फील्ड को पहले सिलेक्ट कर लिए। Step two, click the home tab on the ribbon and locate the sort and filter group. उसके बाद ये हमारा दूसरा स्टेप हो गया। Step number three, sort the field by selecting the ascending और डिसेंडिंग कमांड। ठीक है, असेंडिंग और डिसेंडिंग कमांड को यूज़ करके हम क्या करेंगे, फील्ड को सिलेक्ट करें, सॉर्ट करेंगे। Fourth, the table will now be sorted by the selected field. अब सिलेक्टेड फील्ड के ज़रिए जो हमारी टेबल है वो सॉर्ट हो जाएगी। Fifth, to save the new sort click the save command on the quick access tool bar. और फिर उसे सेव करने के लिए सिंपली सेव कमांड को जो क्विक एक्सेस टूल बार में मौजूद होता है उसे क्लिक कर देना। उससे क्या होगा, हमने जो चेंजेस किए हैं, हमने जो सेव, अ, सॉर्ट किया है, सॉर्टेड, सॉर्टिंग की है उसके अंदर, वो सेव हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर एच। अब जो हमारा ये जी है, what do you mean by conditional operator, तो कंडीशनल ऑपरेटर से आपको क्या समझ में आता है, यही तो पूछा इन्होंने, what do you mean by conditional operator. तो इससे आपको क्या समझ में आता है, तो कंडीशनल ऑपरेटर की अभी हमने डेफिनेशन लिखाई है। कंडीशनल ऑपरेटर का मतलब क्या होता है कि हम इससे जो हमारा सच है, जो एक्सप्रेशंस हैं, उसे पावर ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ा के इजीली हम उसे और ज़्यादा एबिलिटी उसकी बढ़ा सकते हैं to evaluate the truth of an expressions. ठीक है, अभी हमने पीछे पढ़ाया था। तो हमने क्या किया, कंडीशनल ऑपरेटर दोबारा नहीं लिखना है तो इसे आप कट कर दिए। फिर क्वेश्चन नंबर एच है, how are comparison operators important. अभी ये कंपैरिजन ऑपरेटर्स का भी हमने बताया, मगर इसे थोड़ा डिफ-, थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज होगी कि कंपैरिजन ऑपरेटर्स कैसे इंपॉर्टेंट है, उसके क्या फ़ायदे हैं, कुछ तो ऐसी खास चीज़ होगी। तो इसका आंसर देखिए, क्वेश्चन नंबर एच यहाँ पर आप उतार लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर क्या है हमारा H, how are comparison operators important. Question number H यहाँ पर लिखिएगा, how are comparison operators important. उसके बाद आंसर एच लिखिएगा, comparison operators are important as, comparison import, Operators are important as it permits one data value to compare against another. क्यों ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इससे हमें ये क्या हमें इजाज़त देता है, क्या परमिट करता है कि हम एक डेटा वैल्यू को दूसरे डेटा वैल्यू से हम कंपेयर कर पाएँ। ठीक है, मतलब दो चीज़ों को हम कंपेयर करना चाह रहे हैं, दो डेटा को। अगर मैंने दो डेटा बनाया है, जैसे एक ही ऑफिस में दो एम्प्लॉई हैं और उनका पूरा रिकॉर्ड है एक महीने का, ठीक है, उनके काम करने का, कितना उन्होंने रिजल्ट दिया, कितना उन्होंने नुकसान किया, सारी चीज़ें मान लो एक रिकॉर्ड बना दी मैंने, दो डेटा बना दिए। मेरा काम था कि दोनों के मैं नज़र रखूँ और दोनों का डेटा बनाऊँ कि कौन कैसा काम कर रहा है, किसने कितना नुकसान किया, किसने कितना बेनिफिट किया कंपनी का, कौन ज़्यादा पंक्चुअल है, कौन कितने टाइम पे आ रहा है। मैंने सारा डेटा बना दिया। अब जो फिर मालिक होगा या जो मैनेजर होगा वो उसे फिर देखेगा, फिर वो उन दोनों को देख के कंपेयर करेगा कौन किसने ज़्यादा अच्छा काम किया, किसने बेकार काम किया। तो अगर हमें कंपेयर करना है तो दो डेटा तो कम से कम चाहिए, और कंपेरिजन ऑपरेटर्स की मदद से हम क्या करते हैं, एक या एक से ज़्यादा डेटा को कंपेयर कर पाते हैं। ठीक है, एक से ज़्यादा वैल्यूज़ को कंपेयर कर पाते हैं। तो हमारा यहाँ पर आंसर नंबर एच कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन आंसर एक बार आपको फिर से दिखा देता हूँ। क्वेश्चन नंबर ए से देखिए, क्वेश्चन नंबर ए था what do you mean by delete query. Delete query से आपको क्या समझ में आता है, तो यहाँ पर हमने डेफिनेशन लिखी उसकी। A delete query is an action query that deletes a set of record according to the criteria you specify. Question number B है हमारा फिर what do you mean by adding criteria to a query. ठीक है, question number B, question number B यहाँ पर उतारने के बाद आंसर नंबर बी लिखिएगा, adding adding criteria to a query include comparison operators and conditional operator to access additional information. किस लिए हम यूज़ करते हैं, क्या फ़ायदा होता है इससे, एडिशनल इन्फॉर्मेशन को एसेस करने के लिए हम एडिंग क्वेरी को और यूज़ करते हैं या उसका इस्तेमाल होता है, जिसके अंदर क्या क्या आता है हमारा इंक्लूड कंपैरिजन ऑपरेटर और कंडीशनल ऑपरेटर, जो कि हम एडिशनल इन्फॉर्मेशन को एसेस करने के लिए अप्लाई करते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सी है हमारा what is sort query result. Sort query result, इसका रिजल्ट क्या होता है, तो sort query result is rearranging the rows return from a query result set either और असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर। मैंने बताया था अगर आपको कोई रिजल्ट, आपका जो डेटा है सेट है, उसे आप चाह रहे हैं कि मैं असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाऊँ, तो उसे आप सॉर्टिंग क्वेरी की वजह से, क्वेरी की मदद से कर सकते हैं। और ये डी ई एस सी जो है हमारा कीवर्ड है, जिसकी वजह से हम इसे किस क्या करते हैं, अगर हम डी एस सी यूज़ कर रहे हैं तो इसका मतलब हम डिसेंडिंग ऑर्डर में लगा रहे हैं, S A S C use कर रहे हैं कीवर्ड, तो इसका मतलब हम असेंडिंग ऑर्डर में, मतलब शॉर्ट फॉर्म होती है, कहीं असेंडिंग ऑर्डर लिखा है तो भी सही है, ए एस सी लिखा है इसका मतलब असेंडिंग ऑर्डर। वहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पर ऑप्शन खुल के आता है, मैंने आपके बुक में दिखाया था ये वाला। जैसे ही आप शॉर्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पर एक एरो डाउनवर्ड की तरफ, नीचे की तरफ मूव करा हुआ ऐसे एरो है नीचे की तरफ, इस पर आप जैसे करेंगे यहाँ लिखा आएगा असेंडिंग डिसेंडिंग नॉट सॉर्टेड. तो असेंडिंग में लगाना है तो असेंडिंग पे कर दिए, डिसेंडिंग में लगाना है तो डिसेंडिंग पे क्लिक करिए, नहीं सॉर्ट आउट करना चाह रहे हैं तो नॉट सॉर्टेड कर दिए, ख़त्म।
तो अपना जैसा बना हुआ है वैसे ही आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आंसर नंबर सी भी कंप्लीट हो गया, पूरा देख लिया आप आंसर नंबर सी। फिर क्वेश्चन नंबर डी क्या था हमारा, क्वेश्चन नंबर डी में था कि compare select queries and delete query. Delete query और सिलेक्ट क्वेरी को हमें कंपेयर करना था, मतलब डिफरेंस बताना था सिंपली। तो पहले हमने सिलेक्ट, सिलेक्ट क्वेरी की यहाँ पर डेफिनेशन लिखी, उसके बाद डिलीट क्वेरी की डेफिनेशन लिखी। इसकी डेफिनेशन क्या थी, the most common type of query is select queries which retrieve data from one or more table and show the result in a data sheet. Select queries may be use to group record as well as carry out calculations including sums, counts and averages. ये हमारा क्या है, ये हमारी ये वाली डेफिनेशन बुक से ही है। फिर डिलीट क्वेरी में क्या है, a delete query is an action query that deletes a set of records according to a criteria, according to criteria you specify. ये हमारी डिलीट क्वेरी की हो गई। क्वेश्चन नंबर ई आया हमारा क्या है फिर उसके बाद differentiate between comparison operator and conditional operator. Comparison operator और कंडीशनल ऑपरेटर के बीच में हमें डिफरेंशिएट करना है, फ़र्क बताना है, ठीक है। तो आंसर नंबर ई देखिए, पहले कंपैरिजन ऑपरेटर की डेफिनेशन लिखी हमने, फिर कंडीशनल ऑपरेटर की। कंपैरिजन ऑपरेटर की डेफिनेशन क्या है, incorporating comparison operator in an expression permits one data value to be compared against another. उसके बाद कंडीशनल ऑपरेटर्स में क्या है, conditional operators also said to be as logic operators at the ability to evaluate the truth of an expression by increasing power flexibility. फिर क्वेश्चन नंबर एफ क्या है हमारा, क्वेश्चन नंबर एफ था हमारा how will you sort data, आप डेटा कैसे सॉर्ट करेंगे, ठीक है, डेटा सॉर्ट आउट कैसे करेंगे, तो मैंने बताया था आपको। आंसर नंबर एफ है इसका टू सॉर्ट रिकॉर्ड्स, ये डेटा रिकॉर्ड की जगह आप डेटा भी लिख सकते हैं। फिर यहाँ पर ऐसे करके यहाँ पर डॉट बनाएंगे। उसके बाद आंसर, अ, फर्स्ट पॉइंट है इसका select a field you want to sort by. Second point click the home tab on the ribbon and locate the sort and filter group. उसके बाद नेक्स्ट पेज पे third point sort the field by selecting the ascending और descending command. Fourth point, the table will now be sorted by the selected field. Fifth point, to save the new sort click the save command on the quick access toolbar. फिर क्वेश्चन नंबर एच है हमारा, जी हमने कट कर दिया क्योंकि कंडीशनल ऑपरेटर की डेफिनेशन फिर से पूछ रहा है और कंडीशनल ऑपरेटर की डेफिनेशन अभी हमने इसके अंदर लिखी है। तो अगर यहाँ पर ऐसे आए या ऐसे आए, आपको अगर डेफिनेशन याद है तो आप कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एच हमारा है क्या, how are comparison operators important. हमारे जो कंपैरिजन ऑपरेटर्स होते हैं, मतलब इसी के बारे में पूछ रहा है, तो इसकी इंपॉर्टेंस पूछ रहा है कि इंपॉर्टेंट क्यों है। तो इंपॉर्टेंट क्यों है हम इसका आंसर बताते हैं। क्वेश्चन देखिए आप, ठीक है, आंसर देखिए। अब answer number H, comparison operators are important as it permits one data value to compare against another. मतलब एक डेटा वैल्यू को दूसरे डेटा वैल्यू से अगर हमें कंपेयर करना है तो कंपैरिजन डेटा ऑपरेटर्स को हम यूज़ करते हैं, उसकी इंपॉर्टेंस यही है। तो यहाँ पर आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो गए, ठीक है, हमारी सारी एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई। आप एक्सरसाइज देख लिए। ट्रू फॉल्स हमने बताया था, पहला ट्रू, फिर फॉल्स, फिर ट्रू, फिर फॉल्स, फिर ट्रू। एक्टिविटी हमें करनी नहीं थी।
क्वेश्चन इसमें हमारा क्या था, इसमें हमारी एक थोड़ा सा चेंज है हमारा फिल इन द ब्लैंक्स में। फिल इन द ब्लैंक्स में ये चेंज है, मोर कॉम्प्लेक्स है यहाँ पर, हम बोल भी रहे थे कॉम्प्लेक्स मगर लिखा हमने क्रिएटिव, तो यहाँ पर थोड़ा सा चेंज है, यहाँ पर लिख दिए more complex, C O M P L E X, more complex queries. इससे क्या होता है, डिज़ाइन व्यू में हमारी ज़्यादा से ज़्यादा कितनी भी उलझी हुई क्वेरी हो, कितनी भी डिफि-, कितनी भी मतलब अगर हम सिंपली देखेंगे उसे समझ में नहीं आएगा, मगर अगर हम डिज़ाइन व्यू में क्वेरी बनाते हैं तो उससे क्या होगा, हमारी ज़्यादा से ज़्यादा कॉम्प्लेक्स क्वेरी भी ईजी फॉर्म में हम क्रिएटिव फॉर्म में देख सकते हैं। ठीक है, पहला हमारा क्वेश्चन है, यहाँ पर इन्फॉर्मेशन, उसके बाद ग्रुप, उसके बाद कॉम्प्लेक्स। और ट्रू फॉल्स था हमारा, इसमें पहले में हमारा सी करेक्ट था, दूसरे में हमारा बी करेक्ट, उसके बाद सी में हमारा मतलब तीसरे में फर्स्ट करेक्ट है ए वाला, और चौथा जो है हमारा डी वाला, इसमें कौन सा करेक्ट है हमारा सी वाला। तो हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया। अब हमारा नेक्स्ट चैप्टर होगा एडोब फोटोशॉप। ठीक है, हमारा एडोब फोटोशॉप जो फोटोज़ की दुकान पे हम जाते हैं फ़ोटो खिंचवाने, तो वो लोग इसी ऐप को यूज़ करके फ़ोटो एडिट करते हैं। तो नेक्स्ट चैप्टर में उसके बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पर हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया। हमारा चैप्टर नंबर कौन सा है, चैप्टर नंबर 4 और पार्ट नंबर 4। इसे पार्ट नंबर और डेट लिखना मत भूलिएगा। नेक्स्ट टाइम हम नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे और आपको एक बार आपका सिलेबस बता देते हैं। सिलेबस में गलती नहीं होनी चाहिए। सिलेबस हमने आपको बताया था, हाफ ईयरली का सिलेबस और पी ए वन का सिलेबस दोनों अलग है। पी ए वन का सिलेबस जो 1 और चैप्टर नंबर 2 है, ये आपको पढ़ना नहीं है, अब ये आपके हाफ ईयरली एग्जाम में नहीं आएगा, इसलिए हमने यहाँ पर एक कट का साइन भी बना रखा है ऐसे करके। आपको सिर्फ और सिर्फ क्या पढ़ना है, 3 4 5 एंड 6, जिसमें हम 3 और 4 कर चुके हैं, 5 एंड 6 हमारा रह गया है, हम इसे भी नेक्स्ट टाइम करेंगे कंप्लीट। सो थैंक यू स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम।